हाय, मैं हूं अर्चना। Arachana's kitchen desi tadka channel में आप सभी का वेलकम है। आज मैं आप लोगों के साथ आंवले के अचार की रेसिपी को शेयर कर रही हूं, जिसको मैंने घर में रखे बेसिक ingredients से बनाया है। इसको बनाने के लिए बहुत ही कम ingredients की नीड होती है और बहुत ही कम समय में बनके ये चटपटा सा और हेल्दी अचार रेडी हो जाता है। आप इसको वन से टू मंथ के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए फिर देखते हैं कि इसको कैसे बनाते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 kg आंवले को पानी से अच्छी तरह धो लिया ताकि उसमें से धूल मिट्टी हट जाए। अब हम इसको प्रेशर कुकर में डालेंगे। 1 गिलास से मैंने कम पानी का यूज किया है। उसके बाद 2 सीटी आने तक हम इसको हाई फ्लेम पे प्रेशर कुक कर लेंगे। जब 2 सीटी इसमें लग जाएगी तो गैस की फ्लेम को हम कर देंगे ऑफ। जब ये कम्प्लीटली ठंडा हो जाएगा तो हम इसके लिड को ओपन करेंगे और एक स्ट्रेनर की सहायता से यानी छन्नी की सहायता से हम आंवले को एक प्लेट में निकाल लेते हैं। amla जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो इसकी फलियाँ और सीड्स को हम अलग कर लेंगे। बहुत ईजी वे में देखिए फलियाँ और सीड्स अलग हो जा रहे हैं। इसी तरह करके हम सारे फलियाँ और सीड्स को अलग कर लेंगे। सारी फलियों को और सीड्स को मैंने अलग कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे पीली सरसों का पाउडर। अगर आपके पास पीली सरसों का पाउडर नहीं है तो ब्लेंडर जार में पीली सरसों को डाल के आप उसका एक फाइन पाउडर रेडी कर सकती हैं। अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर, citric acid ऑप्शनल है, नमक, नमक रेगुलर से थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा और हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं। नमक अचार में थोड़ा सा ज़्यादा पड़ता है और हर चीज़ को आपस में अच्छी तरीके से कंबाइन कर लें, यानी कि amla और सारे मसाले आपस में अच्छी तरीके से मिल जाने चाहिए। इसलिए मैं थोड़ा सा टॉस कर ले रही हूँ ताकि सारी चीज़ें अच्छे से कोट हो जाएं। अब हम इसको एक साइड में करके रख देते हैं। तब तक गरम करते हैं एक तड़के पैन में डाल के तेल। यहाँ पे मैंने 1 कप तेल का यूज किया है। अब हम इसको मीडियम हीट पे और गरम करेंगे। ज़्यादा हमको गरम नहीं करना है, मीडियम ही गरम करना है। इसमें डाला मैंने थोड़ा सा हींग और अजवाइन और इसको थोड़ा सा गर्म कर लिया। तेल हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। अब हम इसको डालेंगे अचार में और चम्मच की सहायता से मिक्स करेंगे, हाथों से नहीं, नहीं तो हाथ जलने का डर रहेगा। तो ये सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अब हम अचार हमारा रेडी है। अब हम इसको एयर टाइट जार में डाल के 2 से 3 दिन के लिए धूप में रख देंगे। 2 से 3 दिन बाद ये अचार हमारे खाने लायक हो जाते हैं। और देखा मैंने बहुत ही कम मसालों का यूज किया है, बनाने में बहुत कम समय लगा है। तो friends, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में फीडबैक अपना देना ना भूलें कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और रेसिपी पसंद आए तो please like, share and subscribe and please press the bell icon button, जिससे मेरी आने वाली रेसिपी की नोटिफिकेशन आप सभी तक बहुत ईजिली वे में पहुंच सके। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग अर्चना।